नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और आज लास्ट ट्रेडिंग सेशन था, कह सकते हैं वीक का, और ऑलमोस्ट इस मंथ का भी लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, क्योंकि I think तो 30 को एक और ट्रेडिंग सेशन मिलेगा इस मंथ का, बट ऑलमोस्ट यहाँ पे ये मंथ भी क्लोज हो चुका है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि आज का ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा और प्लस जैसा कि हम इक्विटी में काम करते हैं तो इक्विटी में हमें कितना प्रॉफिट मिला, ओवरऑल इस मंथ में क्या परफॉर्मेंस रही, इसको भी हम थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे चलते हैं। देखो जैसा कि हम इक्विटी में ट्रेड करते हैं तो जाहिर सी बात है यहाँ पे पोजीशंस में चलते हैं तो आपको दिखेगा करीब करीब यहाँ पे 8685 का प्रॉफिट है, यानी 8685 रुपये का प्रॉफिट है। कॉस्टिंग की बात करें तो हम यहाँ पे ऑर्डर्स में चलते हैं, ऑर्डर्स में, और आपको यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट नोट देखते हैं तो करीब करीब आपका 2500 रुपये की कॉस्टिंग है। तो मोटा मोटा हमें 6000 रुपये का यहाँ पे क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है, अगर हम ओवरऑल इस मंथ की बात करें तो यहाँ पे ये क्लोज कैसे, हाँ, ओवरऑल इस मंथ की बात करते हैं यहाँ पे तो हमने काफ़ी हद तक एक अच्छा काम किया है यहाँ पे। और जो मेरे को मतलब बिल्कुल भी एक्सपेक्टेशंस नहीं था कि आफ्टर 4 ईयर यानी ऑलमोस्ट 4 साल बाद मैं इक्विटी ट्रेडिंग को स्टार्ट करूँगा और पहला महीना ही एक अच्छा जाएगा, इस चीज़ को मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था। जो मेरा एक्सपेक्टेशंस था वो सीधा सीधा यहाँ पे अगर मैं PNL में जाता हूँ तो देखो रिपोर्ट्स, PNL और इक्विटी यहाँ पे, और ठीक है यहाँ पे आप देख सकते हो कि अराउंड 56,000 का प्रॉफिट है। आज का इसमें इंक्लूड नहीं है, आज के 6,000 रुपये और क्रेडिट अगर यहाँ पे इंक्लूड होगा तो करीब 60,000 का प्रॉफिट होगा, यानी 60,000 का प्रॉफिट होगा। और आप देख सकते हो यहाँ पे जो डेज़ हैं वो आपको यहाँ पे क्लियरली दिख जाएगा। यहाँ पे एक जो लास्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 दिन से हम कंटिन्यू प्रॉफिट में बंद हो रहे हैं, जो कि काफ़ी हद तक एक अच्छी चीज़ है। और 60,000 हमने बनाए हैं कैपिटल जो अगर हम यूज़ कर रहे हैं उसकी अगर बात करें तो यहाँ पे अराउंड 2 लाख की कैपिटल है, ठीक है ना, 2,15,000 है, क्योंकि ये धीरे धीरे बढ़ रही है। इस कैपिटल को जब हमने स्टार्ट किया था, अगर हम यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे आपको ठीक है, हमने जब स्टार्ट किया था अराउंड आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ 62,000 की कैपिटल थी और आज के दिन में यहाँ पे आप देखोगे तो करीब करीब 64,000 की कैपिटल है। आज का यहाँ पे ऐड कर देंगे तो 70,000 की कैपिटल, प्लस हमने 53,000 का एक स्टॉक भी बाय कर लिया है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे होल्डिंग में तो अभी तक 2 स्टॉक होते थे, प्लस हमने ये SHK यानी SH खेल कर करके एक स्टॉक है, इसको हमने ऐड भी किया है अपने पोर्टफोलियो में। तो काफ़ी हद तक अकाउंट ग्रोथ की अगर हम बात करें तो डैशबोर्ड में आपको दिखेगा एक ग्राफ धीरे धीरे ऊपर की तरफ यानी इस लाइन को क्रॉस करता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। आज इसको क्रॉस कर जाएगा। इसका मतलब क्या है, ये ओवरऑल जो चार्ट है इस चार्ट में ये सबसे टॉप की वैल्यू होगी जो आज की इस महीने हमने ऑलमोस्ट कहाँ से करीब करीब, हाँ 226 से जो टोटल वैल्यू हमारी पहुंचते पहुंचते 332 के आसपास पहुंच चुकी है। 332 इसमें आज हम ऐड कर देंगे तो करीब 338 पहुंच जाएगी। तो हमें काफ़ी अच्छा रिटर्न्स यहाँ पे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अगर हम यहाँ पे कैलकुलेशन करें, अगर हम 2 लाख पे कैलकुलेशन करते हैं तो करीब करीब आपका 25-26% के रिटर्न्स यहाँ पे बन चुके हैं। तो मेरे को बिल्कुल एक्सपेक्टेशंस नहीं था कि इतने रिटर्न बनेंगे। मेरा एक्सपेक्टेशन था 5 से 7% का और 10% तक का मेरा एक्सपेक्टेशन था, बट ज़्यादा रिटर्न यहाँ पे बने हैं तो ये अच्छी चीज़ है इक्विटी में, क्योंकि अभी तक कोई मैं स्पेसिफाइड स्ट्रेटजी या बहुत ज़्यादा प्लानिंग के साथ ट्रेडिंग नहीं कर रहा हूँ। मतलब मैं सिर्फ बहुत ज़्यादा रैंडमली ट्रेड कर रहा हूँ और बिल्कुल भी इसमें कुछ दिमाग नहीं लगा रहा हूँ। मेरे को जो ठीक लगता है स्टॉक को बाय कर लेता हूँ, जो मेरे को ठीक लगता है सेल कर देता हूँ, जो भी स्क्रीन पे मेरे को दिख रहा होता है उसके अकॉर्डिंग। उस केस में बता रहा हूँ कि ये प्रॉफिट यहाँ पे इतना बना है। अगर थोड़ा सा यहाँ पे मतलब एनालिसिस के साथ, प्राइस स्ट्रक्चर के साथ अगर ट्रेड किया जाए तो और भी पैसा यहाँ पे बन सकता है। तो ये है पूरी परफॉर्मेंस जो कि यहाँ पे दिख रही है, और एनालिसिस के लिए जो वीडियो है वो मैं कल डाल दूँगा या फिर परसों डाल दूँगा, जिसमें आपको चीज़ें निफ्टी और बैंक निफ्टी की हम डिस्कस कर लेंगे। आज के ट्रेडिंग सेशन में कुछ नहीं, वही सेम जो एज it is होता है मार्केट में। खुला, थोड़ा सा ऊपर गया, फिर धीरे धीरे नीचे आया और साइडवेज चला गया, ठीक है। तो ऐसे में ऑप्शन ट्रेडिंग करना बहुत मुश्किल काम है, ठीक है ना। और जब मार्केट को मैनिपुलेशन के थ्रू चलाया जा रहा है, मतलब मैनिपुलेट, ज़्यादातर चीज़ें मैनिपुलेट करी जा रही हैं ज़बरदस्ती, उस लेवल पे एक्सपायरी करी जा रही है जहाँ पे एक्सपेक्टेशंस ना हो, तो फिर यहाँ पे क्या है कि थोड़ा सा आपको मतलब सर्वाइव करना मुश्किल होता है, ठीक है ना। कॉस्टिंग भी लग जाती है, प्लस आपको पता है अब 1 तारीख से F&O का STT भी हाइक होने वाला है, तो इक्विटी जितना हो गया, ठीक है ना, जितना इक्विटी में STT लगेगा, आप देखो यहाँ पे मैंने जो कॉस्ट दी है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। ये देखो यहाँ पे कॉस्ट अगर आप देखोगे तो Brokerage करीब करीब 9,320 रुपये, यानी ये Brokerage 10,000 की रहेगी, ठीक है। एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्जेस यहाँ पे और STT आप 11,000 यहाँ पे इक्विटी में दे रहे हो। ये STT थोड़ा और बढ़ सकता है क्योंकि मैं थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ाऊँगा, बट F&O में भी अब आपको इतनी ही STT लगती हुई दिखाई देगी। तो क्योंकि F&O का STT 1 तारीख से अप्लाई होगा बढ़ता हुआ, तो अब आपको थोड़ा सा और प्रॉब्लम होने वाला है F&O में, तो ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। थोड़ा सा अभी सो के जगा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी पोजीशन बहुत पहले काट दी थी, तो बट मैं सो गया था क्योंकि रिलैक्स करना भी बहुत ज़रूरी है, तो इसीलिए थोड़ी सी आवाज़ डाउन सी आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो चीज़ है समझाने के लिए वो यही है कि अगर आपको F&O समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, अगर आपको F&O समझ में नहीं आ रहा है और आपको थोड़ी सी दिक्कत हो रही है F&O में सर्वाइव करने की या प्रॉफिट बनाने की, तो आप इक्विटी की तरफ भी मूव कर सकते हो। इक्विटी ट्रेडिंग सबसे बेस्ट ट्रेडिंग थी अगर मैं बात करूँ अगर मैं राइट now compare करूं F&O और इक्विटी में, तो राइट now equity trading सबसे बेस्ट है। क्यों? क्योंकि इसमें मैनिपुलेशन बहुत कम है। हर स्टॉक में मैनिपुलेशन करना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है ना। बट इंडेक्स में क्या होता है, इंडेक्स एक ही इंडेक्स है, एक्सपायरी है हर दिन, तो उसमें मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा होती है। और F&O में सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, ऑप्शन में दिक्कत क्या है कि आप एक दिन कमाते हो, 2 दिन कमाते हो, 3 दिन कमाते हो, 4 दिन कमाते हो, 5 दिन कमाते हो, लेकिन जिस दिन आपका दिन ख़राब होता है, छठवां दिन या सातवां दिन आपका ख़राब हुआ, ये इतना पूरा पैसा लेके चला जाता है, ठीक है। हो सकता है घर से भी चला जाए, ठीक है। अगर आपको रिस्क मैनेज करना आता है तो फिर आप कर सकते हो कंटिन्यू। अगर आपको रिस्क मैनेज करना नहीं आता है, आपको नहीं पता कि कितनी क्वांटिटी रखनी है, कैसे रखनी है, तो फिर थोड़ा सा आपको सोचने की यहाँ पे ज़रूरत है, ठीक है। मेरे को नॉर्मली अपनी पोजीशंस बतानी थी आज के वीडियो में, तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आपको बता दिया है। करीब करीब 8685 का प्रॉफिट है। एक बार 14,000 का भी प्रॉफिट था, बट कुछ स्टॉप लॉस बड़े ट्रिगर हुए। बड़े ट्रिगर मतलब मैंने उनको काटा नहीं, थोड़ा सा वेट किया, तो उसकी वजह से ये प्रॉफिट थोड़ा सा डाइल्यूट हुआ है, बस, बाकी कुछ नहीं। प्रॉफिट है अल्टीमेटली। मेन चीज़ क्या है, कुछ पैसे आने चाहिए, जाने नहीं चाहिए। तो क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे पैसे आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इस मंथ में सिर्फ एक ही लॉस बढ़ा है जो कि हमारा स्टार्टिंग फेज़ में था 10,000 का। बाकी सारे लॉसेस सिर्फ 2,000, 2,500, 1,500 रुपये के हैं, जो कि कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि सारी कॉस्ट निकाल के हम अल्टीमेटली 60,000 के प्लस में बंद होंगे, 62,000 के प्लस में बंद होंगे, जो कि काफ़ी हद तक एक अच्छे रिटर्न है, ठीक है ना। क्योंकि अगर इस हिसाब से अगर मेरे को साल भर में भी अगर 10% मंथली भी मिलता रहा तो अभी साल भर में मेरी कैपिटल डबल हो जाएगी ईज़िली, तो वो ज़्यादा चीज़ ठीक दिख रही है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, I hope इस वीडियो में इतना ही है दोस्तों। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।